रावसर पुलोग के चक 29 डीटीवलीडी में एक पेचातर वर्षी एवरिद की कोरोना वाइरस के संकर्मन से मौत का मामला सामने आ है वहीं संकर्मन के बढ़ रहे हैं मामलों के बावजूद रावसर का चिकिसा मैकमा वा परशासन गैरी नींद में है इसका अनुमान यहीं से लगाए जा सकता है कि रावसर BCMO कारेले से मैज 100 मिटर की दूरी पर संचालित जेके डाइगनोस्टिक सेंटर पर सरकार दोरा जारी कोरोना गाइडलाइन की दजियां सरयाम उड़ाई जा रही है इस सेंटर पर मास्क, सेनेटाइजर, सोसल डिस्टेंसिंग आदी का जरा भी ख्याल नहीं रखा जरा है और मौके पर सेंटर के करमचारी ने बताया कि उन्हें किसी भी तरह के सोपी की जानकर इची किसावी बागदोरा कभी दीन नहीं गई तो वो पालना किस बात की गरे इस मामले को लेकर जब BCMO से बात करनी चाही तो BCMO कारेलेब के कारमिकों ने बताया कि BCMO नोहर मीटिंग में गई हुए जबकि BCMO डॉक्टर संजीव चोधरी अपने चेंबर में मरीजों को देखते वे पाई गए इस मामले को लेकर BCMO डॉक्टर संजीव चोधरी जवाब दे इसे बसते नजर आई मीडिया के स्वालों पर पहले तो BCMO ने चुपी साद ली लेकिन बार-बार स्वाल करने पर BCMO कोई संतोस जवाब नहीं दे पाए